नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम subject code BHDLA-135 के दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर की चर्चा करेंगे और हम ये देखेंगे कि क्वेश्चन का पैटर्न कैसा था और हमें किस हिसाब से किताब को पढ़ना चाहिए। तो देखो, जो ये क्वेश्चन पेपर था वो 100 नंबर का था और टाइम पीरियड आपका था वो थ्री आवर का था। पेपर दो यूनिट में था। पहली यूनिट से आपको मिनिमम तीन क्वेश्चन करने ही थे और दूसरी यूनिट में जैसे डायरेक्शन दिए थे उसके हिसाब से आपको क्वेश्चन के आंसर देने थे। तो देखो, जब यूनिट वन देखोगे तो यूनिट वन में आपको जो टोटल क्वेश्चन दिए हैं ना वो पाँच क्वेश्चन दिए हैं और इन पाँच में से ना आपको कोई से तीन क्वेश्चन करने हैं। अब देखो, इन पाँच क्वेश्चन को पढ़ने के लिए ना, इन पाँच क्वेश्चन को करने के लिए आपको शुरू के छः से सात चैप्टर अच्छे से आने ही चाहिए। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, किसी भी भाषा के लिए लिपि के महत्व पर उदाहरण के साथ अपने विचार व्यक्त कीजिए। यानी कि किसी भी भाषा में लिपि का क्या महत्व होता है। तो सबसे पहले बताओगे आप, हर भाषा की अपनी एक लिपि होती है। जैसे कि हिंदी की जो लिपि है वो कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि है। लिपि से ना भाषा में एक रूपता आती है। अगर किसी भाषा की लिपि नहीं होगी तो ऐसे में इतनी ज़्यादा विविधताएं हो जाएंगी भाषा में कि संप्रेषण करना यानी कि कम्युनिकेशन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। पहले चैप्टर में, दूसरे चैप्टर में हमने इसके ऊपर बहुत अच्छे से चर्चा की है। वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो। अगर आपको वीडियो नहीं दिख रही है तो आप टेलीग्राम में मुझे जुड़िए, मैं वहाँ पर आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। दूसरा क्वेश्चन है, वर्तनी संबंधी नियमों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। तो जैसे इंग्लिश में स्पेलिंग लिखते हैं उसी को हिंदी में हम वर्तनी कहते हैं। अब वर्तनी के नियम क्या होते हैं, इसके लिए हमें स्वर के बारे में पता होना चाहिए, व्यंजन के बारे में पता होना चाहिए, हमें ये पता होना चाहिए किस व्यंजन से पहले कौन कौन सी मात्राएं किस टाइप से आ सकती हैं। दूसरे वाले चैप्टर में हमने पूरी तरीके से इसके बारे में खुलकर चर्चा की है। तो ये बीस बीस नंबर के जो दो क्वेश्चन हैं शुरुआत के दो चैप्टर से आपके हो जाएंगे। तीसरा है, प्रयुक्ति का अर्थ स्पष्ट करते हुए हिंदी की प्रयुक्तियों पर प्रकाश डालिए। Chapter number three, chapter number three पूरा का पूरा यही है। प्रयुक्ति का अर्थ क्या होता है? प्रयोग करना। तो भाषा का प्रयोग का जो क्षेत्र है वो अलग-अलग है। व्यापार के क्षेत्र में अलग है, विज्ञान के क्षेत्र में अलग है, साहित्य के क्षेत्र में अलग है, समाज के क्षेत्र में अलग है। तो ऐसे सात क्षेत्रों की चर्चा हमने उस चैप्टर में की थी। तो देखो, पाँच में से तीन क्वेश्चन करने थे, ये तीनों आसानी से हो सकते हैं और इससे मिलते जुलते क्वेश्चन आते हैं। अगर आप previous year questions देख रहे हो और उसके हिसाब से चैप्टर्स पढ़ रहे हो तो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाती हैं। चौथा क्वेश्चन है, ज्ञान विज्ञान के जटिल विषयों को सरल भाषा में अभिव्यक्त करने के लिए किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। चैप्टर नंबर फोर, इसमें हमने विस्तृत रूप से इसी के ऊपर चर्चा कर रखी है। चैप्टर का नाम भी यही है। पांचवा क्वेश्चन है, किसी पर आप टिप्पणी करो। अब इसके लिए आपको ना ये हर चैप्टर से छोटी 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 चीज़ें जो चीज़ें रहती हैं उनमें से कहीं से आप कर सकते हैं। जैसे वाक्य पर टिप्पणी करो, पारिभाषिक शब्दावली पर टिप्पणी करो, वाणिज्यिक के क्षेत्र में हिंदी पर टिप्पणी करो या हिंदी के व्यंजन वर्डों पर जो है उस पर टिप्पणी करो। तो चार में से किसी दो पर आपको टिप्पणी करनी है। कुल मिलाकर इन पाँच क्वेश्चन में से आपको तीन क्वेश्चन करने हैं। तो अगर आप शुरू के भी तीन क्वेश्चन कर दोगे वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे आपके लिए। अब देखो यूनिट टू देखो, जो यूनिट टू है ना, ये आपको वो बच्चा कर, ये केवल वही बच्चा कर सकता है जिस बच्चे ने पढ़ा हो। इसमें आप लपेटा मार नहीं कर पाओगे आप। अब देखो पहला क्वेश्चन जो है यूनिट टू में, यानी कि छठा जो क्वेश्चन है, इसमें आपके सामने ना छः ऑप्शन हैं और कोई से ना तीन ओ माफ़ कीजिए, इनमें से कोई छः ऑप्शन में से पांच ऑप्शन आपको क्या करने पड़ेंगे, परिभाषित करने पड़ेंगे। और हर एक तीन नंबर का होगा। जैसे उपबंध क्या होता है, आयोग क्या होता है, समिति क्या होती है, मानक क्या है, अधिसूचना क्या है, विधेयक क्या है, तो इन वर्डों को आपको डिफाइन करना पड़ेगा और हर वर्ड जो है वो तीन नंबर का है। अब ये वही बच्चा कर सकता है जिसने डीपली पढ़ा हो, क्योंकि इसमें आप लपेटा मार नहीं कर सकते। इसी प्रकार से निबंध अगर आपको रचना करनी है तो निबंध रचना करते समय उन सभी बिंदुओं को ध्यान में रखो और किसी एक विषय पर निबंध लिख दो, यानी कि पंद्रह नंबर का आपका एक एस्से आएगा। और ये जो एस्से होगा ना, ये अलग से नहीं है, ये भी आपकी किताब में ही है। अगर आपने सारे लेक्चर बहुत ध्यान सुने हैं तो आपको बड़े इजी वे में ये सारी ऑप्शन मिल जाएंगे। संयुक्त परिवार हो गया, छठा या सातवां चैप्टर है शायद इसका, अनुशासन का महत्व हो गया। अब इस पर आप लपेटा मार के जब लिखोगे तो नंबर आपको पूरे मिलेंगे नहीं, क्योंकि इग्नू को पता है जब मैंने स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया है तो अगर आप उसमें से हेडिंग टू हेडिंग बना के रखोगे तो पंद्रह में से बारह बारह नंबर भी मिल जाते हैं, लेकिन लपेटा मार रखोगे तो वो भी पास करने के लिए पाँच छः नंबर आपको दे देगा। अगला है कि नीचे दिए गए शब्दों में से किन्हीं पांच के संधि विच्छेद करो अब। और ये बताओ फ्री के नंबर है दस नंबर। अगर आपने संधि वाला चैप्टर पढ़ रखा है, बहुत अच्छे से संधि विच्छेद का आपको नियम पता है, तो बस एक लाइन में लिखते ही आपको दो नंबर मिल जाएंगे। जैसा मताधिकार, स्वेच्छा, वागीश, उच्चारण, दुर्गति, जगन्नाथ, छः में से पाँच का संधि विच्छेद कर देना है। तो इस टाइप का आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, जिसमें से यूनिट वन तो आप लपेट के कर सकते हो, लेकिन यूनिट टू वही कर सकता है जिसने पढ़ रखा हो। तो I hope so आपको ये पता चल चुका है कि प्रश्न पत्र कैसा आएगा और आपकी तैयारी भी पूरी है। मोस्टली चैप्टर हम अपलोड कर रहे हैं, आप हमसे जुड़ते जाइए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।